मित्रों, इस वीडियो में आगे मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम I अक्षर से शुरू होता है उन लोगों के जीवन में साल 2022 एवं 2023 में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके प्रेम संबंध के बारे में। मित्रों, साल 2022 एवं 2023 में आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। साल 2022 में मई, जुलाई, सितंबर एवं अक्टूबर का महीना आपके प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। साल 2022 में इन चार महीनों में आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा रोमांचक एवं बेहतर होगा। मित्रों, आने वाले दो वर्षों में आप दोनों के रिश्तों में बहुत ज़्यादा मधुरता आएगी। आप दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। लेकिन आने वाले दो वर्षों में अपने प्रेम संबंध के बारे में किसी भी तीसरे इंसान को ज़्यादा बताने से आपको बचना होगा, क्योंकि अपने प्रेम संबंध के बारे में यदि आप सारी बातें किसी और इंसान को बताते हो तो आने वाले दो वर्षों में आपको परेशानी का सामना अवश्य करना होगा। आने वाले समय में अपने प्रेम संबंध के मामलों में आपको किसी भी बाहरी इंसान को इंटरफेयर करने से रोकना होगा, क्योंकि आपके प्रेम संबंध के लिए यह बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी एवं आवश्यक है। मित्रों, आने वाले दो वर्षों में यदि आपके घर परिवार की बात करें तो आपका पारिवारिक जीवन सामान्य तौर पे ठीक रहेगा। आने वाले दो वर्षों में आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण अच्छा रहेगा। आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या होता है तो उस परेशानी को दूर करने का प्रयास आपको करना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका पारिवारिक जीवन और ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में ऐसी संभावना है कि किसी छोटी मोटी बातों के कारण आपके एवं आपके घर वालों के बीच में कुछ गलत फहमी उत्पन्न होगा, लेकिन यदि ऐसा होता है तो उस गलत फहमी को दूर करने का प्रयास आपको करना चाहिए।
आने वाले समय में ऐसी संभावना है कि आपके माताजी की सेहत खराब होगी, तो अपने माता की सेहत पर आपको ध्यान देना होगा। मित्रों, आने वाले दो वर्षों में आपका गृहस्थ जीवन आनंद के साथ व्यतीत होगा। आने वाले दो वर्षों में काम की अधिकता के बावजूद अपने घर वालों के लिए, अपने परिवार वालों के लिए आप समय निकालने में सफल होंगे। मित्रों, आने वाले समय में अपने घर वालों के साथ अपने रिश्तों में आपको पारदर्शिता रखनी चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको परेशानी का सामना अवश्य करना होगा। मित्रों, इसके बाद मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले दो वर्षों में आपका करियर कैसा होगा। मित्रों, साल 2022 के शुरुआत से ही आपके करियर के क्षेत्र में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि साल 2022 में गुरु बृहस्पति जो कि आपके कुंडली के ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं। मित्रों, ग्यारहवें भाव को लाभ स्थान भी कहा जाता है। तो साल 2022 में गुरु बृहस्पति आपके कुंडली के लाभ स्थान में हैं, जिसके कारण से साल 2022 में आपके करियर के क्षेत्र में आपके समय का साथ आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके कुंडली के मुताबिक आपके लिए ज़मीन खरीदने का योग बन रहा है, जिसके कारण से साल 2022 में आपको पैसे कमाने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, साल 2022 एवं साल 2023 में आप कोई नया वाहन खरीद सकते हैं। इसके अलावा आने वाले समय में यदि आप पार्टनरशिप में कोई व्यवसाय करना चाहते हैं तो पार्टनरशिप में व्यापार करने से आपको बचना होगा, क्योंकि आने वाले समय में ऐसी संभावना है कि आपके पार्टनर के द्वारा आपको धोखा मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके कामकाज, आपके व्यापार, आपके व्यवसाय के कारण आपको पैसे कमाने का मौका बहुत ज़्यादा मिलेगा। आने वाले समय में बड़े अधिकारियों का साथ, बड़े अधिकारियों का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। इन लोगों के साथ, इनके सपोर्ट के कारण आने वाले समय में आपका व्यापार, आपका व्यवसाय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा।
तो मित्रों, यही था I नाम वाले लोगों के साल 2022 एवं 2023 का राशिफल। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। साल 2022 एवं साल 2023 में यदि आप नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, यही था आपके साल 2022 एवं साल 2023 का राशिफल। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें। इस वीडियो को आप व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद। जय सिया राम।